इंडियन हो चाहे वो दूसरे मुल्कों का हो, इवन के इंग्लैंड वाले भी तारीफ कर रहे हैं, हालांकि वो हार रहे हैं इनसे, लेकिन फिर भी उन्होंने तारीफ करते हैं। ऑस्ट्रेलिया वाले मानते हैं Bumrah को, पूरी दुनिया मानती है और वो समझ जाती है कि नंबर वन बॉलर सही मायनों में है, क्योंकि हर फॉर्मेट देखिए दो तरह के प्लेयर होते हैं। एक प्लेयर होता है हार्दिक पांड्या की तरह जो कि इंजरी के बाद कहते हैं कि मैं टेस्ट क्रिकेट नहीं खेल सकता।
हम्म।
एक होते हैं Jasprit Bumrah जो कि सर्जरी करवा कर आते हैं और वो कहते हैं कि मैं टी ट्वेंटी भी खेलूंगा, ओडीआई भी खेलूंगा, टेस्ट भी खेलूंगा और तीनों फॉर्मेट में शानदार किस्म की बॉलिंग करके दिखाते हैं।
बिल्कुल बड़ा बहुत यही बॉलर जो है वो कामयाब होते हैं, ना कि आपको हारिस रऊफ जैसे बॉलर जो कि कहेंगे जी हम, हम सिर्फ लीग क्रिकेट खेलेंगे।
हाँ
मुझे तो अभी भी आकिब जावेद की बात पे हंसी आती है जो कहते हैं जी हमने तो बस टी ट्वेंटी क्रिकेट के लिए बॉलर प्रोड्यूस की हैं, और लेकिन फिर भी उन टी ट्वेंटी क्रिकेटर्स ने आपके हमारे चार एक से सीरीज करवा दी है।
हद है। हाँ जी।
और इससे पहले जैसे जडेजा, अश्विन वगैरह तो स्पिनर्स तो हुए हैं नंबर वन इन टेस्ट क्रिकेट, लेकिन पेस बॉलर का इंडियन India से नंबर वन होना टेस्ट क्रिकेट में ये बहुत बड़ी चीज़ है यार। I mean considering the history of Indian cricket और जो बैकग्राउंड है इंडियन क्रिकेट का, उ-, उस, उस हिसाब से देखें जहाँ स्पिनर्स की डोमिनेशन ज़्यादा रही है। और जो कमाल की बात मैं आपको बताऊँ उसमें यह है कि Jasprit Bumrah ने like from 2022 late onwards, he was out with a injury और उसका कमबैक तकरीबन को एक साल बाद हुआ, ठीक है। कमबैक के बाद से मतलब ये सिर्फ स्टैट्स हैं but they leave a imprint on your mind, you know कि Bumrah क्या कंट्रीब्यूशन रहा है, क्या परफॉर्मेंसेज रही है since he return from injury.
दुनिया क्रिकेट का कोई भी अगर Jasprit Bumrah को हाई स्टीम में रखते हैं तो Rizwan Haider, he earned that, he command that, he earned the respect of millions and millions through his deadly, accurate, wicket taking bowling, not through कि ये जेंटलमैन है, हंसता है और खड़ा रहता है। No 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 no, इसने अपनी तबाहकुन परफॉर्मेंसेस से।
जय हिंद दोस्तों, Indian Cricket News चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत। भारत के चैंपियन बॉलर Jasprit Bumrah बने Icc टेस्ट रैंकिंग में नंबर वन, जहां पर Icc ने अपने टेस्ट रैंकिंग का घोषणा की और जिसमें यह बताया गया कि Jasprit Bumrah को टॉप पोजीशन दी गई है। वहीं पर Jasprit Bumrah ने जिस तरीके से पिछले एक साल में इंजरी के बाद परफॉर्म किया, ऐसा लग रहा था कि वो इंजरी के बाद आए ही नहीं, क्योंकि उनके परफॉर्मेंस में कोई डिप नहीं दिखा। उनका परफॉर्मेंस वैसा ही था जैसे वो पहले छोड़ कर गए थे। एक डेटा निकाला गया जिसमें यह बताया गया कि पिछले नौ मैचों में Jasprit Bumrah ने 49 विकेट्स निकाले, जिसमें से पाँच में से चार मैचेस तो India में ही खेले हुए हैं और बाकी के पांच बाहर।
जहां पर इससे पता चलता है कि स्पिनिंग विकेट के ऊपर भी Jasprit Bumrah के पास इतना टैलेंट है कि वो विकेट निकाल सकते हैं, क्योंकि भारत में विकेट निकालना वो भी फ्लैट विकेट्स पर बहुत ही मुश्किल होता है, पर Jasprit Bumrah को कंडीशन और पिच से कोई भी फर्क नहीं पड़ता। इसलिए उन्होंने बता दिया कि 49 विकेट्स वो भी 9 मैच में निकालना कोई मामूली बात नहीं है। जहां पर Icc ranking के ऑल फॉर्मेट में भी अब Jasprit Bumrah टॉप पर आ चुके हैं और इससे पता चलता है कि Jasprit Bumrah भारत के लिए कितने बड़े लेवल पर जाकर परफॉर्म कर रहे हैं। ऐसे ही वीडियो को अंतिम तक देखते रहिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और Bell Icon दबाना बिल्कुल भी ना भूले और आपकी जो भी राय हो उसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दे। धन्यवाद।
बहुत बड़ी चीज़ हुई है कि Jasprit Bumrah is the first Indian pace bowler, मतलब who has been, uh, मतलब, uh, ranked as the number 1 test bowler by the Icc. और uh, इससे पहले जैसे जडेजा, अश्विन वगैरह तो स्पिनर्स तो हुए हैं नंबर 1 इन टेस्ट क्रिकेट, लेकिन पेस बॉलर का इंडियन, India से नंबर 1 होना टेस्ट क्रिकेट में ये बहुत बड़ी चीज़ है यार। I mean considering the history of Indian cricket और जो बैकग्राउंड है इंडियन क्रिकेट का, उ-, उस, उस हिसाब से देखें जहाँ स्पिनर्स की डोमिनेशन ज़्यादा रही है। और जो कमाल की बात मैं आपको बताऊँ उसमें यह है कि Jasprit Bumrah ने like from 2022 late onwards, he was out with a injury और उसका कमबैक तकरीबन को एक साल बाद हुआ, ठीक है। कमबैक के बाद से मतलब ये सिर्फ स्टैट्स हैं, but they leave a imprint on your mind, you know कि Bumrah क्या कंट्रीब्यूशन रहा है, क्या परफॉर्मेंसेज रही है since he return from injury. अब ये इंजरी से जब से वापस आया है तो इसने दिसंबर से लेकर अब तक 4 टेस्ट खेले हैं और 4 टेस्ट में ये तकरीबन 27 विकेटें ले चुका है। इससे पहले इंजरी से पहले जो आखिरी 5 टेस्ट ही खेला था 2022 में, जो 5 टेस्ट खेला था उसमें इसने कोई 22 विकेटें ली। यानी कि आप सोचें कि 9 टेस्ट मैचेस में ही गॉट 49 विकेट्स और, और 47 विकेट सॉरी। और सबसे बड़ी चीज़ ये, अ, 49 यस, और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि जो ये लास्ट 9 टेस्ट खेला है उसमें से 4 टेस्ट India में खेले हैं और India में जो इसने लास्ट 4 टेस्ट खेले हैं इसने 25 विकेटें ली है। अभी 25 विकेटें लेना इंडियन पिचेस पे कोई मजाक नहीं है यार, जहाँ पर के होम सीरीज में हमेशा टेस्ट क्रिकेट में हम देखते हैं कि पिच जो है वो स्पिनर्स के फेवर में ब-, अ, जो है वो बनाई जाती है।
शानदार किस्म की Jasprit Bumrah की तो भाई हर बंदा ही तारीफ करता है, चाहे वो इंडियन हो चाहे वो दूसरे मुल्कों का हो, इवन के इंग्लैंड वाले भी तारीफ कर रहे हैं, हालांकि वो हार रहे हैं इनसे, लेकिन फिर भी उन्होंने तारीफ करते हैं। ऑस्ट्रेलिया वाले मानते हैं Bumrah को, पूरी दुनिया मानती है और वो समझ जाती है कि नंबर वन बॉलर सही मायनों में है, क्योंकि हर फॉर्मेट देखिए दो तरह के प्लेयर होते हैं। एक प्लेयर होता है हार्दिक पांड्या की तरह जो कि इंजरी के बाद कहते हैं कि मैं टेस्ट क्रिकेट नहीं खेल सकता।
हम्म।
एक होते हैं Jasprit Bumrah जो कि सर्जरी करवा कर आते हैं और वो कहते हैं कि मैं टी ट्वेंटी भी खेलूंगा, ओडीआई भी खेलूंगा, टेस्ट भी खेलूंगा और तीनों फॉर्मेट में शानदार किस्म की बॉलिंग करके दिखाते हैं।
बिल्कुल, बड़ा बहुत यही बॉलर जो है वो कामयाब होते हैं, ना कि आपको हारिस रऊफ जैसे बॉलर जो कि कहेंगे जी हम, हम सिर्फ लीग क्रिकेट खेलेंगे।
हाँ,
मुझे तो अभी भी आकिब जावेद की बात पे हंसी आती है जो कहते हैं जी हमने तो बस टी ट्वेंटी क्रिकेट के लिए बॉलर प्रोड्यूस की हैं, और लेकिन फिर भी उन टी ट्वेंटी क्रिकेटर्स ने आपके हमारे 4-1 से सीरीज हरवा दी।
हद है। हाँ जी।
है तो क्या किस किस्म के आपने बॉलर्स प्रोड्यूस किए हैं, या फिर आप सिर्फ लीग के लिए आप उनको प्रोड्यूस करते आए हैं बॉलर्स को। तो ये मेरा ख्याल है कि गलत बात है और अपने बॉलर्स को ही आप एक तरह से नीचा दिखा रहे हैं, नहीं हमने तो बस उनको यही चीज़ सिखाई है।
क्या बॉलर है, क्या चैंपियन है, क्या मेंटालिटी, कूल काम आइस की तरह, ना एग्रेशन दिखाता है ना बदतमीजी करता है। A man on always ready to work to provide what he is being assigned. जब भी इसको जो भी दिया जाता है कि भाई Bumrah जी हमें बचा ले, फिर वो रोहित शर्मा हो, फिर वो राहुल द्रविड़ हो, फिर वो बेन स्टोक्स हो, ब्रेंडन मैकलम हो, दुनिया क्रिकेट का कोई भी अगर Jasprit bumrah को हाई स्टीम में रखते हैं तो Rizwan Haider, he earned that, he command that, he earned the respect of millions and millions through his deadly, accurate, wicket taking bowling, not through कि ये जेंटलमैन है, हंसता है और खड़ा रहता है। No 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 no, इसने अपनी तबाहकुन परफॉर्मेंसेस से, और देखें।
तो it's a big big you know achievement for Indian cricket and for Jasprit Bumrah specially. अब ऑब्वियसली बात है कि मतलब जहन में बिल्कुल ये बात आती है क्योंकि हम I been very lucky to see top fast bowlers bowling before my eyes. तो मतलब एक आप कैसे बोलते हैं मवाजना करते हैं बॉलर्स का कि यार Bumrah कहाँ स्टैंड करता है। लेकिन मेरे जहन में एक सवाल ज़रूर आता है कि if I look at the fact that Bumrah, Shami and Siraj, like they have played a combined total of I think around 122 uh, uh, test matches for India और 458 विकेट्स हैं तीनों की यार, जिसमें Bumrah की 155 है 34 टेस्ट में, शामी की तकरीबन कोई दो सौ उन्नीस के करीब है और उसकी सिराज की 68 है, ठीक है। और शामी ने भी कोई साठ सिक्सटी फोर टेस्ट मैचेस खेले हुए हैं। तो अगर आप देखें तो बहुत बड़ा इम्पैक्ट है ये, तीन पेस बॉलर्स ने मिल के जो है मतलब इतनी विकेटें ली हो। और ये आई कैन ओनली रिकॉल कि जो वेस्ट इंडीज़ की जैसे पेस अटैक होती थी उनके पास तो अगर अबंडेंस था, वो तो भाई मतलब पूछे ही ना, चार चार पाँच पाँच एक साथ आते थे। लेकिन फिर उसके बाद जैसे किसी।